Hey guys, welcome back to my channel. Guys, मैं एक पास्ता का रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी देसी तरीके से विदाउट सॉस। तो गाइस देखिए, पास्ता को बॉईल करके ठंडा पानी में रख दिए थे क्योंकि चप चिपके ना आ, नहीं तो चिपक जाता है गरम रख देने से। तो देखिए मेरा पास्ता बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो इस तरफ़ एक कढ़ाई चढ़ा दिया है, गरम हो गया, इसी में ऐड किया है सरसों का तेल। मैं सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ, आप लोग कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। इधर लिए कुछ वेजिटेबल्स, बारीक कटा हुआ टमाटर। तो देखिए तेल गरम हो गया है, इसी में ऐड किया है बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को जब तक कच्चापन ना आ जाए तब तक हल्का सा फ्राई करेंगे। हाँ, मैं सरसों का तेल से बना रही हूँ क्योंकि बिल्कुल देसी तरीके से बनाऊँगी, विदाउट सॉस, कोई भी सॉस ऐड ऐड नहीं करेंगे पास्ता में, चाइनीज़ कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बिल्कुल देसी तरीके से बनाएँगे। तो गाइस देखिए इस तरफ लहसुन मेरा फ्राई हो गया है, इसी में ऐड किया है बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई डीप फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद इसी में ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को गलने तक पकाएँगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि टमाटर गल जाए, इसलिए नमक देने से टमाटर जल्दी गल जाएगा। तो इसको हम लोग ढक के पकाएँगे एक से दो मिनट कि टमाटर अच्छे से पक जाए। आ, वो एक सॉस का टेक्सचर ले लेगा, गल जाएगा तो। टमाटर गलने से ही पास्ता में टेस्ट आता है, अच्छा, बहुत अच्छा सा एक तो फ्लेवर भी आता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। तो देखिए टमाटर मेरा पक गया है। इस तरह से थोड़ा कुंची से खींच के करने से टमाटर तो अच्छे से गल जाएगा। तो देखिए इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से। तो देखिए टमाटर मेरा गल ही गया है लगभग, और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे बस। इस इसी में हम लोग ऐड करेंगे जो कट के रखे हुए थे वेजिटेबल, गाजर, मटर को पहले ऐड कर दिया है। गाजर, मटर और हरी मिर्च ऐड किए हैं, इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए गाजर मेरा फ्राई हो गया है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है। और स्वाद अनुसार नमक फिर से थोड़ा सा ऐड किया है, आ, पहले भी ऐड किए थे इसीलिए थोड़ा सा ऐड किया है। और ऐड किया है हल्दी, क्योंकि मैं आ, बिल्कुल देसी तरीके से बना रही हूँ तो इसीलिए हल्दी तो बनता ही है। फिर इसी में ऐड किया है बारीक कटा हुआ गोभी। गोभी को भी फ्राई कर लेंगे हल्का सा। में कच्चा अपन नहीं रहना है, हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा भी नहीं और एकदम कम भी नहीं, इस तरह से फ्राई करना है। तो देखिए मेरा कढ़ाई, मेरा किचन का लुक अलग लग रहा होगा क्योंकि मैं मायके में हूँ, इसीलिए मेरा किचन और कढ़ाई चेंज हो गया है। तो इसी में ऐड कर किए हैं ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर थोड़ा सा। तो इसके साथ भी अच्छा सा, अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। काली मिर्च देने से एक तो अच्छा सा फ्लेवर आता है पास्ता का। आप लोग सॉस दे के बनाने से भी काली मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए मेरा सब्ज़ी पूरा अच्छे से फ्राई हो गया और नहीं फ्राई करना है, इसी में ऐड करेंगे पास्ता। देखिए मेरा पास्ता बिल्कुल भी नहीं चिपका है। आ, पानी में, ठंडा पानी से धो के रखने से क्या होता है, पास्ता बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। तो गाइस मेरा पास्ता बन के बिल्कुल तैयार ही है। देखिए बस इसको मिक्स करना है और पास्ता मेरा बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी में थोड़ा सा काला नमक भी ऐड किया है, तो थोड़ा सा स्किप हो गया है। तो गाइस मेरा ये पास्ता का देसी तरीका का पास्ता कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक comment shere करिएगा। तो गाइस देखिए मेरा पास्ता बिल्कुल तैयार है, खाने में भी बहुत टेस्टी बना था। मैं वॉइस बाद में दी हूँ। तो गाइस आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।